इश्रम काड के जरिये असंगठित मजदूरों को लाब पहुचाने के लिए सरकार की और से चलाएगा योजना का लाब पाकर असंगठित मजदूर काफी खुश नजरा रही हैं इस योजना के तहट मजदूरों को दो लाख के बीमा का लाब मिलेगा वहीं उन्हें काम करने के लिए लोन और अन्य सरकारी सुवधाओं का लाब भी उपलब्ध होता है सरकारी योजनाओं का लाभ पहुचाने के लिए असंगठित मजदूरों का पंजिकरन शंब विभाग की और से किया जा रहा है इसके तहत फरिदाबाद में अब तक 3,55,616 असंगठित मजदूरों का पंजिकरन किया गया है जो हरियाना में अन्य जिलों के मुकाबले सबसे जादा है सरवाधिक है तो इसमें निर्मान सर्मिक है, खेती हर मजदूर सर्मिक है दिहारीदार मजदूर है, बड़ई है, परवासी मजदूर है, मरेगा मजदूर है आटो चालक, आशा वरकर, आंगनवारी वरकर, घरेलू कामगार, दूर बेचने वाले, बिजली मिस्त्री, रेडी वाले, पटरी वाले, रिक्षा चालक, सबजीवी क्रेता, और कारिगर, भुनकर, पलंबर, आदी, अन्य एसंग्थित मजदूर जो भी है, वो सारी इसमें कबर होते हैं, जर्जिस्टेशन कराने के फाइदे यह हैं, कि इसमें दो लाक रुपे का फरी बिमा बनाया गया है, और सरकार द्वारा भविश्य में जितने भी योजनाएं चले गी, वो इसी एस्रमकार्ड के माद्यम से मजदूरों को, उनका बेनिफिट दिया जाएगा और सभी इसके साथ जो मजदूरों से रिलेटेट जितनी भी स्कीमे हैं वो इसके साथ जुड़ जाएगी इसरम कार्ड पूरे भारत में सभी कारिये होगा इस कार्ड बनने के बाद PMSVI के तहट दुरगटना विमा कवरेज रहेगा विभिन परकार के समाजिक सुर्क्षा लाभूं का वित्रण इसरम के द्वारा किया जाएगा आपदा महामारी और जैसी कठिन प्रिस्थितियों में केंदरवे राज्य सरकार सरकारों से मदद प्राप्त करने में भी असानी रहेगी दुरगटना से हुई मरित्यू अथ्वा स्थाई रूप से विकलांग होने पर दो लाग रपे का फरी भी मा इसमें कोई खर्चा नहीं आता बलकि रजिस्टेशन करवाने के लिए हमें नजदीक की किसी भी CAC सेंटर पर जाके फरी में रजिस्टेशन होगा CAC सेंटर वाले को जो पैसा मिलेगा बनाने का वो सरकार की तरफ से मिलेगा फरी में होगा इसकी वेबसाइट है www.gov.in पर ये पंजीकरण करवाया जए और इसके लिए एक नेशनल हेल्प लाइन डेस्क भी बनाया गया है जिसका नंबर है 144-334 बता दें कि इस योजना के तहट पंजीकरण कराते ही दो लाख रुपे का भीमा कामगार का फ्री में हो जाता है जिसका सीधा लाभ कामगार को मिलता है सरकारी योजनाओं का लाभ भी पंजीकरण के माध्यम से कामगार ले सकता है गौर्टलब है कि इस योजना के तहट गरीब मजदूरों रेडियो खोमचे वाले रिक्षा और आटो चारक सही दूद बेचने वाले लोगों को सीधा लाभ मिल रहा है पंजाब केसी टीवी के लिए फरिदाबाद से सुधिर श्रमा की रिपोर्ट